नंबर क्वेश्चन देखिए, कह रहा दर्शाइए कि यदि एक चतुर्भुज के विकर्ण बराबर हो और परस्पर समद्विभाजित करे तो वह एक वर्ग होता है। ठीक है, अच्छा यहाँ पे क्या कह रहा है, विकर्ण बराबर है और परस्पर समद्विभाजित भी कर रहा है, तो हमें दिखाना है कि वह एक वर्ग होगा। चलिए तो हम लोग यहाँ पर एक चतुर्भुज ले लेते हैं। ठीक है, बनाएँगे वर्ग ही, लेकिन लिखेंगे कि यह हमारा एक चतुर्भुज है। ये आपका चतुर्भुज हो गया। क्या कह रहा है कि इसके विकर्ण बराबर है और परस्पर समद्विभाजित भी कर रहे हैं। ठीक है, विकर्ण बराबर है और परस्पर समद्विभाजित भी कर रहे हैं। नहीं, समद्विभाजित सिर्फ नहीं देना चाहिए था, परस्पर समकोण पर समद्विभाजित करें। परस्पर यहाँ पे बीच में समकोण होना चाहिए था, परस्पर समकोण, समकोण, क्वेश्चन गलत दिया है, इसको सुधार कर लेंगे। समकोण पर समद्विभाजित करें तो वह एक वर्ग होता है, यानी कि यहाँ पे विकर्ण बराबर है और ये, ये, ये इनका समद्विभाजक देख रहे हैं ना, ये एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं और यहाँ पे 90 डिग्री का कोण भी बनाते हैं, ये चीज दिया हुआ है। ठीक है, आप क्वेश्चन में सुधार कर लेंगे। दिया है ए बी सी डी एक चतुर्भुज है, चतुर्भुज है। अब आप सोच रहे होंगे कि सर आपने यहाँ समकोण पर समद्विभाजित करने के लिए क्यों किया, क्योंकि अगर सिर्फ समद्विभाजित करने के लिए कहना तो, तो आयत भी होता है ना जी, विकर्ण बराबर होते हैं और परस्पर सम, परस्पर समद्विभाजित करते हैं तो, तो आयत भी होता है। ये वर्ग दिखाना है हमें ना, तो इसलिए यहाँ पे समकोण छोड़ दिया आपके क्वेश्चन में, सुधार कर लेंगे। ए बी सी डी एक चतुर्भुज है। अच्छा, विकर्ण, विकर्ण ए सी तथा बी डी एक दूसरे को, एक दूसरे को समकोण पर समद्विभाजित करते हैं। ठीक है, समकोण पर समद्विभाजित करते हैं और यहाँ पे ये दोनों विकर्ण क्या है, एक दूसरे के इक्वल दिया हुआ है। ठीक है, तो सिद्ध करना है, तो सिद्ध करना है, क्या सिद्ध करना है कि ए बी सी डी जो है ना एक वर्ग है, ये वर्ग है, ये हमें दिखाना है यहाँ पे। ठीक है, तो चलिए अब इसका हम लोग यहाँ पे प्रमाण देखते हैं। हम लोग यहाँ पे क्या करते हैं, देखो हमें दिखाना है कि इसका वर्ग है, तो वर्ग दिखाने के लिए मुझे चारों भुजाएँ बराबर दिखानी होंगी। ठीक है, और प्रत्येक कोण कितना दिखाना होगा, 90 का दिखाना होगा, ये हमें दिखाना होगा, या कोई भी एक कोण 90 दिखा देंगे हो जाएगा। और ये दिखा देंगे कि ये समांतर चतुर्भुज है और चारों भुजाएँ बराबर है, चारों भुजाएँ बराबर है और एक कोण समकोण है, तो आपका वर्ग हो जाएगा। सिंपल सी बात है। तो मुझे क्या करना होगा, इन दोनों त्रिभुजों को पहले लेना होगा, त्रिभुज ए ओ बी तथा दूसरा त्रिभुज हो जाएगा सी ओ बी में, ए ओ बी और सी ओ बी में। देखो एक तो हो जाएगा आपका आपके पास ओ ए बराबर में ओ सी। क्यों? क्योंकि विकर्ण ए सी तथा बी डी एक दूसरे को, एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं, ऐसे कह सकते हैं, समद्विभाजित करते हैं। ठीक है, समकोण पर समद्विभाजित लिखने की जरूरत नहीं है यहाँ पे। अच्छा, दूसरा एंगल ए ओ बी बराबर एंगल सी ओ बी हो जाएगा, दोनों नब्बे होगा, समकोण पर समद्विभाजित कर रहे हैं ना विकर्ण, इसलिए। चलिए और क्या हो जाएगा, तो ये ओ बी जो है ना दोनों में है, O B equal to O B, उभयनिष्ठ, ये आपका उभयनिष्ठ है, कॉमन है दोनों त्रिभुजों के लिए। तो यहाँ से कि ये दोनों त्रिभुज क्या हो जाएगा, सर्वांगसम हो जाएगा। तो लिख सकते हैं कि त्रिभुज ए ओ बी सर्वांगसम है त्रिभुज सी ओ बी के, साइड एंगल साइड सर्वांगसमता से। ठीक है, और जब ये सर्वांगसम हो गया तो हम लोग यहाँ पे A B equal to C B नहीं लिख सकते हैं सी पी सी टी से, या हम चाहें तो इसे A B equal to C B C B कर सकते हैं। ठीक है, अच्छा इसी प्रकार, इसी प्रकार अगर आप ध्यान से देखो, आप इसको और इसको सर्वांगसम करो तो यह इसके बराबर हो जाएगा, बी सी बराबर में सी डी हो जाएगा, और अगर इसको इसको सर्वांगसम करो तो सी डी बराबर में ए डी हो जाएगा। इसलिए यहाँ से हो जाएगा A B equal to B C equal to C D equal to A D. तो चारों भुजाएँ मैंने बराबर दिखा दी, चारों भुजाएँ क्या दिखा दी, बराबर दिखा दी। अब देखिए, चलिए ये तो हमने चारों भुजाएँ बराबर दिखा दी। अब मैं इस चतुर्भुज को समांतर चतुर्भुज बताने बताता हूँ। देखो क्या करता हूँ, अब मैं क्या करता हूँ, त्रिभुज बी ओ सी तथा देखो बी ओ सी तथा त्रिभुज डी ओ ए में चलता हूँ। ध्यान से देखिए बी ओ सी और ये डी ओ ए, इन दोनों को मैं यहाँ सर्वांगसम करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पर यह ओ ए, ओ ए जो हो जाएगा, सॉरी इसके इसका लेते हैं, ओ सी पहले लिखते हैं इस त्रिभुज का, ओ सी इक्वल टू में ओ ए है ना, क्यों? क्योंकि विकर्ण, विकर्ण ए सी तथा बी डी एक दूसरे को, एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं, समद्विभाजित करते हैं, इसलिए ऐसा हो रहा है। ठीक है, चलिए अब देखिए हम लोग यहाँ पे एंगल बी ओ सी बराबर में एंगल डी ओ ए ले सकते हैं ना, तो ऐसे तो दोनों नब्बे नब्बे है, ऐसे भी लिख सकते हैं, या शीर्षाभिमुख कोण भी लिख सकते हैं, शीर्षाभिमुख कोण से। ठीक है, तीसरा चीज क्या हो जाएगा, तो यहाँ पर ओ बी जो होगा ना आपके ओ डी के इक्वल हो जाएगा, या ओ बी ओ डी के इक्वल। क्यों? क्योंकि वही विकर्ण ए सी तथा बी डी, विकर्ण ए सी तथा बी डी एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं, इसलिए समद्विभाजित करते हैं, इसलिए ऐसा हो रहा है। तो यहाँ से त्रिभुज बी ओ सी सर्वांगसम हो जाएगा त्रिभुज डी ओ ए के। कैसे हो जाएगा? साइड एंगल साइड सर्वांगसमता से, ठीक है। ये आपका जब सर्वांगसम हो गया, जब ये सर्वांगसम हो गया तो हम लोग यहाँ सीपीसीटी से लिख सकते हैं कि एंगल ओ सी बी, यह वाला कोण इस कोण के बराबर, बराबर में angle O A D CPCT से हो जाएगा। तो जब यह दोनों कोण बराबर हो गए तो यह कोण कैसे दिख रहे हैं? तो ये दोनों कोण एकांतर अंतः कोण के युग्म दिख रहे हैं, क्योंकि देखो यह दो रेखाएँ हैं, ये एक तिर्यक रेखा हो गई, तो यह दोनों एकांतर अंतः कोण के युग्म है ना जी। तो लिखेंगे एकांतर अंतर, एकांतर अंतः कोण के प्रतिलोम से क्या हो जाएगा? जब हम लोग जानते हैं यह कोण बराबर कब होते हैं, जब ये इसके समांतर हो जाएगा, यानी कि ए डी समांतर बी सी या बी सी समांतर ए डी लिख सकते हैं। इसी प्रकार, इसी प्रकार ए बी समांतर हो जाएगा, ए बी समांतर हो जाएगा डी सी, ठीक है। तो हम देख रहे हैं कि ये आमने सामने की भुजाएँ क्या हो गई, समांतर हो गई, इसलिए यहाँ कह सकते हैं कि ए बी सी डी एक समांतर चतुर्भुज है। अच्छा, ये कैसा समांतर चतुर्भुज है? जिसकी चारों भुजाएँ आपस में बराबर हो जाए। ऊपर हमने दिखाया था ना, चारों भुजाएँ आपस में बराबर है, क्योंकि हमने ऊपर दिखाया है कि ए बी बराबर बी सी बराबर सी डी बराबर ए डी, चारों भुजाएँ बराबर है और ये समांतर चतुर्भुज है, तो इसलिए हम लोग कह सकते हैं ऐसा समांतर चतुर्भुज जिसकी चारों भुजा बराबर है तो क्या हो जाएगा, समचतुर्भुज हो जाएगा। इसलिए ए बी सी डी एक समचतुर्भुज है, ठीक है, समचतुर्भुज है। लेकिन हमें क्या दिखाना है कि यह आपका एक वर्ग है, तो वर्ग दिखाने के लिए मुझे इसका कोई भी एक कोण 90 दिखाना होगा। तो चलते हैं आप, अब देखिए त्रिभुज ए बी सी तथा त्रिभुज बी ए डी में, ध्यान से देखिए ए बी सी और बी ए डी में, तो पहला तो हो जाएगा आपका, आपका यह जो ए सी है ना वह बी डी के बराबर है, ये हमारे पास दिया हुआ है, ठीक है, आपके पास ऊपर ही दिया हुआ है ना जी, विकर्ण एक दूसरे के बराबर है, दिया है ना जी, तो हमने लिख दिया। चलिए अब देखिए उसके बाद दूसरा चीज क्या हो जाएगा, तो यह A B equal to B A हो जाएगा, उभयनिष्ठ है, दोनों में है, उभयनिष्ठ है। और हम लोग यहाँ पे लिख सकते हैं कि यहाँ बी सी जो है ना वह ए डी के इक्वल है। हम लोग दिखा चुके हैं, ऊपर साबित कर चुके हैं कि चारों भुजाएँ बराबर है, यहाँ पे देख रहे हैं ना, है ना। तो यहाँ पर लिख सकते हैं कि हम लोग साबित कर चुके हैं, साबित कर चुके हैं। तो यहाँ से अब लिख सकते हैं कि त्रिभुज ए बी सी सर्वांगसम हो जाएगा त्रिभुज बी ए डी के। कैसे सर्वांगसम हो जाएगा? साइड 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 सर्वांग समता से। तो यहाँ से हम लोग यहाँ पे लिख सकते हैं कि एंगल बी बराबर हो जाएगा एंगल ए के। ए बी सी का एंगल बी किसके बराबर हो जाएगा? बी ए डी के एंगल ए के। तो ये दोनों एक, एक दूसरे के इक्वल हो जाएँगे कैसे? सी पी सी टी से। और हम लोग जानते हैं कि यह आपका समचतुर्भुज हो चुका है ना जी, और समचतुर्भुज के दो लगातार कोणों का योग क्या होगा? 180 होगा। या हम ऐसे सोचे कि यह इसके समांतर है, यह एक तिर्यक रेखा का काम करेगा, तो एक ही तरफ के अंतः कोण का योग 180 होता है ना जी। चूंकि angle A plus angle B बराबर में होगा 180। क्यों होगा? क्योंकि ये दोनों एक दूसरे के आसन्न कोण है जी, ठीक है, इसलिए ऐसा हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ से हम दोनों में से किसी एक का नाम हटा के लिख देते हैं। जैसे मान लो इस एंगल ए को रहने दो, बी को हटा के यही लिख दो, जो दोनों एक दूसरे के बराबर है। तो टू एंगल ए बराबर में 180, यानी एंगल ए कितना आ जाएगा? 90 आ जाएगा। तो यह एक ऐसा समचतुर्भुज हुआ जिसका एक कोण समकोण है। तो एक समचतुर्भुज ऐसा है जिसका एक कोण समकोण है। यहाँ पे लिख सकते हैं कि अतः ए बी सी डी एक वर्ग है। ए बी सी डी क्या है? एक वर्ग है, हमने साबित करके दिखा दिया, ये आपका प्रमाणित हो गया। समझ गए, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। तो इस वीडियो का हम लोग यहीं पे इन कर देते हैं। आपको हमारे तीन चैनलों को सब्सक्राइब करना होगा। पहला है path finder classes Chhapra, path finder classes Chhapra. दूसरा है भारती भवन, भारती भवन रविकांत सर। और तीसरा चैनल है रविकांत सर के नाम से। तीनों चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और इससे रिलेटेड वीडियो के लिए सीधे डिस्क्रिप्शन में जाएंगे और इससे रिलेटेड नोट्स के लिए गूगल पे जाकर सर्च करेंगे W W W dot Ravikant sir dot in और यहाँ जाकर आप सभी क्लासेस के नोट्स और उनके पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं और पढ़ भी सकते हैं।